Hello guys, thank for choosing my video. तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने Class-11 Hindi Aaroh के स्टोरीज़ के Question Answer कर लिए हैं, उनकी वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। आज हम शुरुआत करते हैं पोएम से। तो हम शुरुआत करेंगे मेरी सबसे फेवरेट पोएम Class-11 की Ghar ki yaad से, जिसको लिखा है bhawani prasad mishra जी ने। सबसे पहले हम लोग Ncert क्वेश्चन करेंगे, फिर इसके बाद और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी देखेंगे। तो हमारा पहला Ncert क्वेश्चन है, पानी के रात भर गिरने और प्राण मन के घिरने में परस्पर क्या संबंध है? तो फ्रेंड्स, इसका उत्तर है, कवि अपने घर से बहुत दूर जेल में कैद है, उसे घर से दूर रहने की पीड़ा है। आकाश में बादल घिरकर बारिश करने लगते हैं, ऐसे में कवि के मन को स्मृतियाँ घेर लेती हैं। उसका मन अलग-अलग चीज़ों के बारे में सोचने लगता है। जैसे जैसे पानी गिर रहा है, वैसे वैसे कवि के हृदय में अपने चाहने वालों की स्मृतियाँ, यादें चलचित्र की तरह उभरती जा रही हैं, उसके मन में उभरती जा रही हैं, उनकी याद आने लगी है। पानी के बरसने के कारण ही उसके प्राण व मन घर की याद में व्याकुल हो जाते हैं, उसको बहुत ज़्यादा घर की अपने याद आने लगती है। तो गाइस, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर। हमारा क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है, मायके आई बहन के लिए कवि ने घर को परिताप का घर क्यों कहा है? परिताप मीन्स होता है दुखों का घर। तो गाइस, इसका उत्तर है, सावन का महीना उत्तर भारत में बहन बेटियों के मायके आने का महीना है। आज पानी गिरने से कवि को बहनों के आने पर हंसी खुशी से भर जाने वाले घर की याद आती है और वह जानता है कि इस वर्ष बहनों को केवल चार भाई मिलेंगे और पांचवें जो कवि स्वयं हैं का अभाव, वो घर पर नहीं होंगे, इससे वह दुख से भर दे भर जाएगी। भाई जेल में यातना झेल रहा है, वह उन सबसे दूर है, इसलिए भुजाओं के सामान समान सहयोग देने वाले चारों भाई और प्यार का प्रतीक बहनें और माता-पिता सभी दुखी हैं। यह बात दूर जेल में बैठा कवि जानता है, इसलिए वह घर को परिताप यानी कि दुख का, दुख का घर कहता है। तो गाइस, ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन। हमारा थर्ड क्वेश्चन है, पिता के व्यक्तित्व की किन विशेषताओं को उकेरा गया है इस चैप्टर में? तो गाइस, पॉइंट वाइज है। सबसे पहले, पिताजी पूर्णतः स्वस्थ हैं, बुढ़ापे में बुढ़ापे ने उन्हें छुआ तक नहीं है। वह खिलखिलाकर हंसते हैं, वे दौड़ लगाते हैं तथा दंड पेलते हैं। तथा चारवां चौथा, वे मौत के सामने आने पर भी नहीं डरते, वे बहुत साहसी हैं, वे तूफान की रफ्तार से काम करने की क्षमता रखते हैं, वे गीता का सॉरी वे गीता का पाठ करते हैं तथा वे भावुक प्रवृत्ति के हैं। अपने पांचवें बेटे को याद करके उनकी आंखें भर आती हैं। तथा लास्ट है, वे देश प्रेमी हैं, उनकी प्रेरणा पर ही कवि ने स्वाधीनता आंदोलन में भाग लिया। तो गाइस, ये था हमारा थर्ड क्वेश्चन का आंसर। हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित पंक्तियों में बस शब्द के प्रयोग की विशेषता बताइए। तो चार पंक्तियां हैं। मैं मज़े में हूँ सही हूँ, घर नहीं हूँ, बस यही है, किंतु यह बस बड़ा बस है, इसी बस में सब विरस है। तो गाइस इसका उत्तर है एक ही शब्द बस का अनेक बार प्रयोग और अलग-अलग अर्थ में प्रयोग कर कवि ने यमक अलंकार से भी अनोखा उदाहरण प्रस्तुत किया है। सबसे पहले कवि कहता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस अर्थात केवल यह बात है कि घर पर आपके साथ नहीं हूँ। कवि आगे कहता है कि यह बस अर्थात केवल अपने आप में बड़ी बात है। वह कहना चाहता है कि घर से दूर रहना मामूली बात नहीं। तथा थर्ड में वह इस बस पर वह विवश नहीं है, यह व्यवस्था है। इस व्यवस्था ने सब कुछ विरस अर्थात रसहीन, सुखहीन कर दिया है। अर्थात मात्र घर से दूर रहना जीवन के सभी रसों को सोख रहा है। तथा इन पंक्तियों में बस मात्र केवल बस वस नियंत्रण समापन के अर्थ में प्रयुक्त किया गया है, जो एक चमत्कारपूर्ण प्रयोग है। सहज शब्दों में ऐसे प्रयोग bhawani prasad mishra ही कर सकते हैं। तो गाइस ये था हमारा फोर्थ क्वेश्चन। हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, कविता की अंतिम बारह पंक्तियों को पढ़कर कल्पना कीजिए कि कवि अपनी किस स्थिति व मना स्थिति को अपने परिजनों से छिपाना चाहता है। तो गाइस इसका उत्तर है, कवि जेल में है। वह सावन को कहता है कि वह उसके परिवार वालों के परिवार वालों को उनकी निराशा के बारे में ना बताएं। यहाँ का दुखदाई माहौल, कवि का मौन रहना, आम आदमी से दूर भागना, रात भर जागते रहना, तनाव व निराशा के कारण स्वयं तक को न पहचानना आदि स्थितियाँ नहीं बताने का आग्रह करता है। वह उसे चेतावनी भी देता है कि वह कहीं सब कुछ सही न बक दे। उसके बताने के तरीके से भी परिवार वालों को संदेह नहीं होना चाहिए। कवि अपने माता-पिता को कोई पीड़ा नहीं देना चाहता, वह उन्हें खुश देखना चाहता है, इसलिए वह ये सारी बातें उसके परिवार वालों को नहीं बताने की आग्रह करता है। तो गाइज ये थे सारे Ncert क्वेश्चन हमारे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कुछ है, पानी गिरने का क्या अर्थ है, इसका परिणाम लिखिए। तो गाइस इस पोएम में पानी गिरने के दो अर्थ हैं। एक तो सावन की बरसात हो रही है और लगातार वर्षा हो रही है। दूसरा यह कि कवि के नेत्रों से अश्रुधारा बह रही है। इसका परिणाम यह हुआ कि कवि के प्राण और मन ghar ki yaad में घिर गए हैं। उसकी सजल आँखों में उसका घर तैरने लगता है। तो गाइस दूसरा क्वेश्चन है, ghar ki yaad के साथ साथ कवि को और कौन याद आ रहा है? तो गाइस घर के साथ साथ कवि को अपने चार भाई जो उसकी भुजा के समान है याद आ रहे हैं। उसे अपनी चार प्यारी बहनें याद आ रही हैं जो सावन में मायके आई होंगी। उसे अपनी माँ और पिताजी की भी याद आ रही है जिनका स्नेह यहाँ तक अर्थात कवि तक फैला हुआ है। तो गाइस हमारा थर्ड क्वेश्चन है, कवि का भरा पूरा घर आज परिताप का घर क्यों है? तो गाइस इसका उत्तर है, कवि के घर में सुख और स्नेह के सब साधन हैं। चार मजबूत भुजाओं जैसे भाई, सदा प्यार करने वाली बहनें, ममता बिखेरने वाली माँ और प्रोत्साहन देने वाले पिताजी से घर भरा हुआ है। आज जब कवि जेल में है तो उसके अभाव ने घर के प्रत्येक सदस्य को दुखी कर दिया है, जिससे कवि का घर अपने आप में दुखों का घर यानी कि परिताप का घर बन गया है। तो गाइस फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, केवल स्त्रियों को ही घर का मोह नहीं सताता, कविता के आधार पर सिद्ध कीजिए। तो इसका उत्तर है, Ghar ki yaad कविता पुरुषों की भावुकता का परिचय देती है। कवि घर के एक एक सदस्य के साथ स्नेह और प्रेम के बंधन में बंधा है। उसकी यादें, स्मृतियाँ इतनी भाव भरी हैं कि स्त्रियों के मन से कहीं ज़्यादा ही हैं, कम नहीं। कवि के मोह की विशालता का ही परिचायक है उसका देश प्रेम, जिसके चलते वह अपना घर द्वार स्नेह संसार छोड़कर जेल तक पहुंच गया। जेल में कवि घर को जैसे याद कर रह कर रहा है, उससे स्वतः सिद्ध हो रहा है कि उसके मन में कितना मोह है। तथा हमारा ये इसका आंसर था। फिफ्थ क्वेश्चन है, Ghar ki yaad कविता का परिपाद्य स्पष्ट कीजिए। तो गाइस इसका उत्तर है, Ghar ki yaad कविता की रचना जेल में की गई है। इसमें सावन की बरसात में कवि को अपने घर की याद आती है। वह पिताजी को सिर्फ अपनी सुखात्मक अनुभूतियाँ कराना चाहता है, मतलब कि वह बताना चाहता है कि वह यहाँ पर एकदम सही है, खुशी से है। इसके लिए वह सावन को सब कुछ बताकर भी उसे सिर्फ अच्छी बातें बताने के लिए कहता है। यदि पिता को जेल में जेल के कष्ट व कवि की मानसिक दशा का पता चलेगा तो वे बहुत दुखी होंगे। कवि पिता की तुलना बरगद के वृक्ष से करते हैं। वे बुढ़ापे में शारीरिक कार्य करते हैं, व्यायाम करते हैं, हंसमुख हैं, परंतु दिल बेहद संवेदनशील व कोमल है उनके पिताजी का। तो गाइस ये था हमारा फिफ्थ क्वेश्चन। हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन है, कवि कहता है देखना सब बक न देना के स्थान पर देखना कुछ कह न देना के प्रयोग से काव्य सौंदर्य में क्या अंतर आ जाता। तो गाइस इसका उत्तर है, कवि यदि बक के स्थान पर कह शब्द रख देता तो कथन का विशिष्ट अर्थ समाप्त हो जाता। बकना शब्द खींच को व्यक्त करता है, जबकि कहना शब्द सामान्य शब्द है, अतः बक शब्द विशिष्ट अर्थ को दर्शाता है। तो गाइस ये थे इस चैप्टर के Question Answer. Video अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, इससे आपको मेरी हर video का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। धन्यवाद गाइस।